सब्सक्राइब कीजिए new tech easy चैनल को और घंटी के आइकन को दबाइए नए वीडियोज़ की नोटिफिकेशन के लिए।
हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं आपका अपना new tech easy चैनल। मैं हूं शंकर, स्वागत करता हूं आप सभी का। तो दोस्तों आज का हमारा टॉपिक है कि ये hard disk drive हम जब पीसी या डेस्कटॉप build कराने जाते हैं तो कौन से सिलेक्ट करें। एक्चुअली दोस्तों होता क्या है, जब आप पीसी या डेस्कटॉप build करवाते हैं तो सब कुछ तो आप अपने हिसाब से देख लेते हैं, परंतु hard disk drive है वो आप देखते हैं जीबी के हिसाब से कि आपको वन टीबी ही चाहिए, परंतु इसके पीछे भी बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं जिन पर आप ध्यान नहीं देते, तो उनके बारे में मैं आज आपको बताऊंगा। तो दोस्तों चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने से पहले दोस्तों मेरी एक रिक्वेस्ट है कि आप हमारे इस चेनल को सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइब करने के बाद पास में आएगा एक छोटा सा नन्हा सा प्यारा सा बेल यानी घंटी का आइकन, उसको दबाना ना भूलें, जिससे क्या होगा कि दोस्तों आपको हमारे नए वीडियोज़ की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। यदि आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर करें और आपको ये सब्सक्राइब कर लेना चाहिए, क्योंकि मैं इस पर टेक्नोलॉजी से रिलेटेड बेहतर से बेहतर वीडियो डालता रहता हूँ और आप टेक्नोलॉजी के बारे में काफ़ी हद तक जानकारियाँ सीख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। तो दोस्तों आप नॉर्मली जीबी के हिसाब से आप सिलेक्ट कर तो लेते हैं कि आपको कौन सी hard disk drive select करनी है, लेकिन दोस्तों जब आप का वर्क के वर्क के बेस के ऊपर hard disk drive select नहीं करते हैं तो आपके कंप्यूटर या लैपटॉप सिस्टम में, सॉरी कंप्यूटर सिस्टम में आपको दिक्कत आती है कि जो मैं वर्क कर रहा हूँ वो बहुत ही स्लो हो रहा है या होता ही नहीं है, अटक अटक के होता है। जैसे कि कोई वीडियो एडिटर है जो वीडियो मिक्सिंग का कार्य करता है, उसका जो सॉफ्टवेयर है वो अटक अटक के चलते हैं, फिर वो कमेंट्स डालते हैं कि मैंने core i seven latest generation लिया था, कोर आई फाइव से latest जनरेशन लिया था, फिर भी मेरा जो कंप्यूटर सिस्टम है बहुत ही स्लो वर्क करता है। या फिर अदर वर्क के अंदर भी आप देखते हैं कि आपका पीसी स्लो वर्क कर रहा है, आपने core i five seventh generation latest generation ले ली, core i seven latest generation ले ली, उसके बाद भी आपका पीसी अच्छे से वर्क नहीं करता है। तो वहाँ पर बात आ जाती है hard disk की, क्योंकि आपने जो, आपको जो को शॉपकीपर के पास थी उसने वो डाल दी, आपने इस पर ध्यान नहीं दिया। तो बात करते हैं WD यानी वेस्टर्न डिजिटल की। तो दोस्तों वेस्टर्न डिजिटल की यदि मैं बात करूं तो इसमें यह छह प्रकार की होती है। वेस्टर्न डिजिटल छह प्रकार की होती है, यानी छह प्रकार की hard disk drive होती है। नॉर्मली आपके लिए मैं बता दूं छह प्रकार की hard disk drive होती है। तो उनके बारे में बताऊंगा कि आप कौन सी ड्राइव आपके लिए सही है, कौन सी ड्राइव आपके लिए सही नहीं है। तो आगे बढ़ते हैं दोस्तों। तो दोस्तों जो इनके टाइप्स होते हैं सिक्स प्रकार के, वो कलर वाइज होते हैं कि कलर के अकॉर्डिंग होते हैं कि Purple जैसे blue, black, green, purple, red, gold. इनके बारे में, इनके बीच में भी डिफरेंस बताऊंगा कि difference, differences in colour of WD HDD blue, black, green, purple, red and gold. तो दोस्तों जैसा कि आपको स्क्रीन पर छह प्रकार की जो hard disk drive है वो दिख रही है, तो मैं एक एक के बारे में आपको जानकारी देता हूँ। तो दोस्तों पहली जो आती है वो है WD की ब्लू, ब्लू यानी hard disk drive blue, उसके बारे में बताता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर मैं सभी के सभी hard disk drive one T B के बेस पर बता रहा हूँ, वन टी बी को जो नॉर्मली होती है उसको लेकर बता रहा हूँ। तो इसकी प्राइस है वो है बत्तीस सौ रुपये यानी three thousand two hundred rupees. तो इसका जो यूज़ होता है वो जनरल पर्पज़ के लिए होता है, मतलब जनरल वर्क में आप इसे यूज़ ले सकते हैं। जैसे आप कोई बेसिक कंप्यूटर नॉलेज दे रहे हैं किसी को, या ई मित्र वगैरह का आपका काम है, या फिर छोटा मोटा कोई जन स्वास्थ्य केंद्र वगैरह है, या फिर एम एस वर्ड वगैरह आपको चलाना है, या फिर छोटा मोटा वर्क, या फिर किसी शॉप पर आप पीसी रखते हैं काउंटिंग के लिए, या फिर अदर वर्क जैसे कोई ऑफिशियल छोटा मोटा वर्क करते हैं, जनरल पर्पज़ घर पर मूवीज़ वगैरह देखने के लिए, वीडियोज़ वगैरह देखने के लिए, तो आपके लिए ये hard disk drive वो बिल्कुल सही है। और जिस इसकी जो अवेलेबल कैपेसिटी होती है वो है पाँच सौ जी बी से छः टी बी तक की। तो नेक्स्ट हम बात करने वाले हैं Black WD की Black जो hard disk drive होती है उसके बारे में हम बात करने वाले हैं, जैसे कि आप अभी स्क्रीन पर देख रहे हैं। तो ये जो Black hard disk drive है इसकी प्राइस है छप्पन सौ रुपये, अमेजन पर आपको मिल जाएगी। और मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक्स भी डाल दूंगा, इनको आप वहां से भी परचेज कर सकते हैं। तो HDD hard disk drive जिसकी प्राइस है छप्पन सौ रुपये, ये Black है। इसका जो इसकी जो परफॉर्मेंस है वो बहुत ही बेस्ट है। इसका यूज हेवी से हेवी वीडियो एडिटिंग, फोटोशॉप वगैरह फ़ोटोज़ बनाने के लिए, इसमें वीडियो मिक्सिंग के लिए करते हैं। इससे क्या होगा कि दोस्तों बहुत ही फास्ट वर्क करेगी ये hard disk drive. यदि आपका वीडियो मिक्सिंग का काम है या फिर थोड़ा सा हाई वर्क है तो आपके लिए ये बहुत ही अच्छी रहेगी, क्योंकि ये बहुत ही बेटर परफॉर्मेंस देती है इन वर्क के अंदर। और जो आपके सॉफ्टवेयर्स है जैसे Edius, Pinnacle Studio, Photoshop, Corel Draw, CyberLink, ये सब, इन सभी में आपको अच्छे से अच्छे परफॉर्मेंस देगी। आपके वीडियो जो है अटक अटक के नहीं चलेंगे। इन पर्पज़ के लिए सबसे बेस्ट है। तो दोस्तों जैसा कि मैंने बताया कि इसका जो रंग है वो Black होता है, कलर वाइज होती है सारी की सारी। तो अब बात करते हैं नेक्स्ट hard disk drive के बारे में। दोस्तों हमारी नेक्स्ट hard disk जो ड्राइव है वो है Green, WD की Green यानी वेस्टर्न डिजिटल की Green hard disk drive.
इसकी भी जो अवेलेबल कैपेसिटी है वो पाँच सौ जी बी होती है। प्राइस जो है उनचालीस सौ रुपये यानी three three thousand nine hundred rupees. और इसका जो यूज़ है वो अधिकतर secondary storage hard disk drive के रूप में लिया जाता है। परंतु दोस्तों इसे स्लो hard disk drive के रूप में जाना जाता है क्योंकि ये अपना वर्क बहुत ही स्लो करती है। ये रीड और राइट दोनों का काम ही बहुत ही स्लो करती है। आप इसे ऑपरेटिंग सिस्टम में यूज़ नहीं ले सकते, आप इसे सेकेंडरी स्टोरेज के रूप में ही यूज़ ले, क्योंकि दोस्तों इसका जो रीड और राइट की जो कैपेसिटी है बहुत ही स्लो है। यदि आपको कोई ऐसा डाटा रखना है जो लंबे समय तक क्रैश होने का डर हो, कोई रिस्की डेटा है, तो आप इसमें रख सकते हैं। और आपका जैसे कोई मिक्सिंग वगैरह का कार्य है, वो डेटा है, वो आप इसमें रख सकते हैं। उसके लिए आप ये सबसे बेस्ट रहती है। बाकी ऑपरेटिंग सिस्टम में आप इसका यूज़ न करें। इसकी प्राइस उनचालीस सौ रुपये है, जैसा कि मैंने अभी बताया, अमेजन से आप इसे खरीद सकते हैं। दोस्तों चलिए बात करते हैं नेक्स्ट hard disk drive की। Next next hard disk drive है Purple. तो बात करते हैं Purple hard disk driver की। तो इसकी जो अवेलेबल कैपेसिटी है वो पाँच सौ जी बी से दस टी बी तक की है। ये थोड़ी हेवी आती है और इसकी जो प्राइस है वो पैंतीस सौ पचास रुपये हैं। ये इसका जो यूज़ है वो सर्वेलेंस hard disk drive के रूप में होता है। सर्वेलेंस में काफ़ी अच्छी बेटर परफॉर्मेंस देता है और इसकी प्राइस पैंतीस सौ पचास रुपये हैं। और ये जो hard disk drive है, है इसके बारे में बताऊं कि ये Purple, तो इसका जो यूज़ है सीसीटीवी कैमरेज या फिर बहुत ही दिनों तक यदि आपको डेटा सेव करके रखना है तो उसमें ये काफ़ी अच्छी बेटर परफॉर्मेंस देते हैं। जैसे आप सीसीटीवी कैमरेज की डेटा को जो है रीडिंग रीडर के लिए, रीडर के यूज़ में बहुत ही अच्छी hard disk drive है। केवल रीडिंग का काम अच्छा करना है, जैसे सीसीटीवी कैमरे में जो वीडियोज़ है उनको केवल ये रीड करती जाती है, चौबीस सौ घंटे अच्छी तरह से वर्क करती है, ट्वेंटी फोर आवर्स अच्छे से वर्क करती है। रीडिंग का काम बहुत ही फास्टली करती है और बहुत ही अच्छा करती है और इसका क्रैश होने का डर भी बहुत ही कम है। यदि आपका कोई रिस्की डेटा है तो आप उसमें इसमें रख सकते हैं। ये क्रैश होने का बहुत ही कम चांस है, ये कभी क्रैश नहीं होती। तो ये सीसीटीवी कैमरे के एडिप्टर में जब आप यूज़ लेते हैं तो ये काफ़ी अच्छी रहती है। अभी सीसीटीवी कैमरे के यूजेज के बारे में मैं आगे आपको वीडियोज़ में ज़रूर बताऊंगा कि आप इनका यूज़ कैसे कर सकते हैं, इनकी प्राइस क्या होती है, ये कंप्यूटर सिस्टम कैसे कनेक्ट होते हैं, कहाँ पर हमें कौन से कैमरे का यूज़ लेना चाहिए, इन कैमरों की प्राइस क्या है, कहाँ से आप इन्हें परचेज कर सकते हैं, इनके बारे में मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। फिलहाल चलते हैं हम नेक्स्ट hard disk drive पर है ड्राइव पर। अब बात करते हैं WD की रेड डिस्क के बारे रेड के बारे में। तो hard disk रेड की हम बात करें तो ये इसका यूज एन में सबसे अधिक होता है। एन के लिए सबसे बेस्ट है। इसकी प्राइस बावन सौ रुपये है और इसकी जो अवेलेबल कैसी कैपेसिटी है वो सात सौ पचास जी बी से दस टी बी तक की है। इसमें हमें डेटा शेयरिंग का काम करना है तो ये सबसे बेस्ट है। आप नेटवर्किंग का काम कर रहे हैं तो उसके लिए सबसे बेस्ट है। एक्चुअली दोस्तों एन एस की फुल फॉर्म जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे, नेटवर्क अटैच्ड स्टोरेज, यानी आप शेयरिंग का काम कर रहे हैं, नेटवर्क शेयरिंग का, या फिर कोई अलग से कंप्यूटर है उस पर आप सर्वर का काम करते हैं, नेटवर्क शेयरिंग का काम करते हैं, या फिर बहुत ही लंबा डेटा है जो आप शेयरिंग का चौबीस सौ घंटे उसे शेयर करते रहते हैं, तो उसके लिए ये सबसे बेस्ट hard disk drive है। ये चौबीस सौ घंटे शेयरिंग का काम करती है, इसलिए इसकी जो कैपेसिटी है थोड़ी हाईली आप, मैं सजेस्ट करूँगा कि आप इसकी जो अवेलेबल कैपेसिटी है वो आप टू टी बी तक ज़रूर लें, क्योंकि ये शेयरिंग का काम चौबीस सौ घंटे करती है। बाकी आप अपने वर्क के हिसाब से देख सकते हैं कि आपको कौन सी लेनी चाहिए, कौन सी नहीं लेनी चाहिए। तो ये नेटवर्किंग के वर्क में काफ़ी अच्छी रहती हैं। तो बात करते हैं हम नेक्स्ट hard disk drive की। रेट के बारे में हम देख लिया। अब जो हमारी लास्ट hard disk drive है वो है गोल्ड, WD की गोल्ड hard disk drive. इसकी कीमत जो है सबसे ज़्यादा है पिचासी सौ रुपये, यानी आठ हज़ार पाँच सौ रुपये, eight thousand five hundred rupees. तो ये जो हार्ड डिस्क ड्राइवर है उसका यूज इंटरपर्पज़ के रूप में, interpurpose class hard disk drive के रूप में यूज़ लिया जाता है। इसकी जो अवेलेबल कैपेसिटी है वो वन टी बी से बारह टी बी तक की है। तो बात करते हैं इस हार्ड डिस्क ड्राइवर की। तो ये जो हार्ड डिस्क ड्राइवर है बहुत ही हाई कैपेसिटी की लेनी चाहिए, इसलिए इसकी हाई कैपेसिटी वर्तमान में वन टी बी से बारह टी बी तक की है। तो बात करते हैं इस हार्ड डिस्क ड्राइव में क्या है, कहाँ पर इसका काफ़ी अच्छी रहती है या अकाउंटिंग के वर्क में काफ़ी अच्छी रहती है। दोस्तों होता क्या है कि जब आप बैंक में वर्क करते हैं तो सारे के सारे जो कंपोनेंट है या उनके जो अकाउंट्स है वो सभी एक जगह स्टोरेज रहते हैं, तो इसके लिए काफ़ी लंबे डेटा की आवश्यकता पड़ती है। तो मैं सजेस्ट करूँगा इसके लिए आप फाइव टी बी से ऊपर वाले ले तो काफ़ी अच्छा रहेगा। मैं यहाँ पर एक टी बी को बेस ले रहा हूँ, आपका नॉर्मल वर्क हो तब। यदि आप बैंकिंग का कार्य कर रहे हैं तो अच्छी सी हार्ड डिस्क ड्राइव सिलेक्ट करें, तो इसके लिए आपकी गोल्ड काफ़ी बेटर रहेगी। तो इसके बारे में बात कर लेते हैं कि आप जब भी कोई भी डेटा शेयर डेटा रखते हैं कि ये रीडिंग का भी काम करता है और रीड का भी काम करता है, ये दोनों का काम करता है, रीड और रीडिंग दोनों, सॉरी रीड और रीडर दोनों का काम करता है। तो क्या होता है दोस्तों कि इसकी कैपेसिटी बहुत ही हमें हाई चाहिए, लोगों के जो अकाउंट है वो पैसे लेते भी है और जमा भी करती है, लोगों को देती भी है जमा भी करती है, मतलब उनका हिसाब रखती भी है और वापस उन्हें हिसाब देती भी है। तो उसमें काफ़ी ही काफ़ी डेटा की हमें आवश्यकता पड़ती है, तो हाई से हाई डेटा इसमें लेने की कोशिश करें। आपके वर्क के अनुसार आप सिलेक्ट कर लीजिए। तो ये थी hard disk driver के बारे में जानकारी। यदि अब आप अपना pc build कराएंगे तो इन सभी को ध्यान, बातों को ध्यान में रख कर कराए हैं। तो दोस्तों आगे, तो दोस्तों आज के वीडियो में सिर्फ इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी अच्छे कंटेंट के साथ, किसी अच्छे वीडियो के साथ। सीखते हैं टेक्नोलॉजी के बारे में कुछ नया। यदि आपको हमारे वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और शेयर ज़रूर करें, हमारे वीडियो को लाइक करें। यदि आप हमारे वीडियो को लाइक करते हैं तो यूट्यूब भी हमारा वीडियोज़ को प्रमोट करता है। तो दोस्तों बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नेक्स्ट कंटेंट के साथ। बाय दोस्तों।